जाहिए! Jálliன् दोस्तों, इंडियन डिपेंसे गेंड में अップका स्वागत है, दोस्तों आपको आज हम बताएंगे कि इंडियन आर्मी में चेस्ट, चेस्ट कितना सेंटी मीटर नॉर्मल होना चाहिए, कितना सेंटी मीटर फुलाना चाहिए, और कैसे फुला है, आपको ये भी थोड़ाब दोस्तों वहाँ फोजी भाई इसी तरह टाइट करके पुरा नापेंगे कि असी सेंटीमीटर नॉर्मल अब कि फुलाब पुरा अब देख रहा है दोस्तों तीन सेंटीमीटर मात्र फूल रहा है यह चेस्ट में इस तरह से बाहर हो जाएंगे नॉर्मल चेस्ट आपका अस्ती है लेकिन आपका चेस्ट पाच सेंटीमीटर नहीं फूल रहा है तो आप बाहर है एक बार फिर से तीन सेंटीमीटर माई पे देख सकते दोस्त यह चेस्ट में नॉर्मल चेस्ट में बाहर तीहत्तर सेंटीमीटर नॉर्मल चेस्ट कम है आप वीडियो पूरा देखें और जदी चैनल में ने होगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें अप ये का कर दिया जा तेरते करा नॉर्मल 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 में सांस को छोड़ देना पूरा दोस्तों तो नॉर्मल जदी बोलेंगे वहाँ फोजी भाइद आपको पूरा सास को छोड़ देना है रिलाक्स पूरा अज जब फुलाने बोलेंगे 72 सेंटीमेटर फुला हो गया 72 से 87 सेंटीमेटर फुल जा रहा है लेकिन नॉर्मल कम है नेक्ट बंदख देखते क्या कमी है नॉर्मल नॉर्मल हाथ नीचे नॉर्मल रिलाक्स पूरा असी सेंटीमेटर नॉर्मल तो होगे दोस्त अब फुला पाता की नहीं देखते चला अब फुला फुरा 80 से 87 सेंटीमीटर 7 सेंटीमीटर फुलाया बहुत बढ़िया नेक्स 74 सेंटीमीटर फुला 5 सेंटीमीटर फुल जा रहा है लेकि नॉर्मल कम है नेक्स क्या त्यारी करना आप इंदियन आर्मे में कौन से पोस्ट किते हैं कलार 74 सेंटीमीटर 74 फुला 89 5 सेंटीमीटर फुल जा रहा है लेकिन नॉर्मल कम है जिनका होगी है पिछे चल लेकि बाकी नेक्स आगे 71 सेंटीमीटर दोस्ट नॉर्मल चेस्ट बहुत कम है अब फुला तो लेरा बहुत जादा एक खत्तर से एक आसी दस सेंटीमीटर फुला दिया पुठोवा निकालती है तो मोज कर दिया भाय देखिए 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 बेडियों देखिए आप नॉर्मल नॉर्मल पुरा देखिए दोस्त एक आसी सेंटीमीटर दस सेंटीमीटर फुला दिया पुरा लेकिन नॉर्मल कम है सबस्क्राइब कर दोस्तों आपको भी जदी इस तरह से जदी नहीं फूल रहा है तो आपको एक्सराइज बताएंगे रेगुलर एक्सराइज करवाएंगे आप भी आइंडियन डिफेंस एकड़ में अपने सपनों को पूरा कराएं जाहिन दोन्दे मातरम भारत माता की जाएं